नमस्कार, क्या हाल चाल है आप सबके। मैं अंकित आप सबका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel TechGearIndia में। तो बात करें आज की वीडियो की। आज की वीडियो में मैं आप सबके साथ कुछ ऐसी सेटिंग और कुछ ऐसी ट्रिक शेयर करने जा रहा हूं जिससे आप अपने मोबाइल को और ज़्यादा customize kr skte हैं और अपने फ़ोन में और भी फीचर ऐड कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने मेरे youtube channel को subscribe नहीं किया, चैनल को subscribe करें और Bell icon घंटी को प्रेस करें जिससे आपको मेरी वीडियो की notification सबसे पहले मिल जाए। आगे की वीडियो के लिए मैं आप सबको अपने smartphone की स्क्रीन पर लेके चलता हूं।
दोस्तों बात करें पहले सेटिंग की तो इसका नाम है ऐप क्विक फ्रीज। इस सेटिंग का यूज ये है, अगर इसे अपने फ़ोन में आप इनेबल करते हैं तो आपके मोबाइल की जो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन करती रहती हैं और आपका डेटा और बैटरी दोनों खर्च करती हैं। इसे इनेबल करने से आपका डेटा और बैटरी दोनों बचेंगे, इसीलिए इसे अपने मोबाइल में इनेबल करके रखें। इसको इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको बैटरी ऑप्शन में क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐप क्विक फ्रीज, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप जो भी एप्लीकेशन चाहे उसको आप क्विक फ्रीज कर सकते हैं। इससे वो एप्लीकेशन आपका डेटा बैकग्राउंड में ना बैटरी दोनों कंज्यूम नहीं करेगा, आपका डेटा और बैटरी दोनों बच जाएगा। दोस्तों बात करें सेकंड सेटिंग की तो इसका नाम है डेटा सेविंग। इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद आपका smartphone आप बहुत ही कम डेटा यूज करेगा, जिससे आपका डेटा और भी ज़्यादा चलेगा। इस सेटिंग को इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको SIM card and mobile data इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा डेटा यूसेज, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा डेटा सेविंग का, सिंपली आपको इस पर इनेबल करके रखना है, जिससे आपका एप्लीकेशन जो भी बैकग्राउंड में रन करता है आपका डेटा को कम यूज करेगा और आपका डेटा और भी ज़्यादा चलेगा। दोस्तों बात करें अगली सेटिंग की तो इसका नाम है डबल टैप टू लॉक। दोस्तों इसको इनेबल करने से हमें अपने मोबाइल की पावर बटन को बार बार प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। हमें अपने मोबाइल को लॉक करने के लिए सिंपली अपने होम स्क्रीन पर डबल टैप करना है और हमारा मोबाइल अपने आप लॉक हो जाएगा। दोस्तों इस सेटिंग को इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको home screen and lock screen magazine एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको, आपको इस पर क्लिक करना है और सिंपली आपको यहाँ पे नीचे आना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा डबल टैप टू लॉक, आपको इसे इनेबल करना है और जिससे आपका मोबाइल का फीचर ऑन हो जाएगा और आपका मोबाइल ये डबल टैप करने पे लॉक हो जाएगा। बात करें अगली सेटिंग की तो इसका नाम है किड्स स्पेस। दोस्तों कभी-कभी होता यह है कि हमारे बच्चे जो छोटे-छोटे हैं वो जिद करने लगते हैं कि हमें मोबाइल दो और हमको मोबाइल दे देते हैं, लेकिन हमेशा ध्यान रखें कि अगर अपने बच्चों को आप मोबाइल दे रहे हैं तो हमेशा किड स्पेस को ऑन करके दें। दोस्तों इससे होता यह है कि आपके बच्चे अननेसेसरी एप्लीकेशन को यूज नहीं कर पाते हैं और उन्हें जो आप चाहेंगे एप्लीकेशन आप वही एप्लीकेशन वो यूज करेंगे। इस सेटिंग को इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है और इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है। नीचे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा प्राइवेसी का, आपको इस पर क्लिक करना है। और फिर यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन दिखेगा किड स्पेस, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है, इसे इनेबल करना है। और यहाँ पे आप जो टाइम चाहें आप उस टाइम को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे तीस मिनट का टाइम सेलेक्ट है, तीस मिनट के बाद ये मोबाइल अपने आप ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा और आपका बच्चा इसके बाद यूज़ नहीं कर पाएगा। इसको इनेबल करने के लिए आपको सिंपल इस पर इंटर किड्स स्पेस पे क्लिक करना है और आपका इसे इनेबल करना होगा और ये इनेबल हो जाएगा। इसके बाद अपना मोबाइल अपने बच्चे को दे दें और उसे तीस मिनट के बाद ऑटोमेटिक वो लॉक हो जाएगा और आपका बच्चा इसके बाद उसका मिसयूज नहीं कर पाएगा। बात करें अगली सेटिंग की तो इसका नाम है स्क्रीन पिनिंग। कभी-कभी होता यह है कि हमारे दोस्त लोग हमसे मोबाइल मांगते हैं, कहते हैं हमको कॉल करना है, अपना मोबाइल दीजिए, और उसके बहाने वो हमारे मोबाइल में ना जाने किस किस ऑप्शन में किस किस ऐप्स में जाकर हमारे मोबाइल की जासूसी करते हैं। इसीलिए दोस्तों जब भी अपने दोस्तों को मोबाइल दें तो अपना ये स्क्रीन पिनिंग का ऑप्शन ऑन करके दें। दोस्तों इससे होगा ये, अगर आपका कोई दोस्त कॉल करने के लिए मांग रहा है तो आप उसको कॉल वाला एप्लीकेशन स्क्रीन पिन करके दे दें, जिससे वो उस एप्लीकेशन के बाहर निकलने की कोशिश करेगा तो आपका मोबाइल लॉक हो जाएगा और उसको पासवर्ड पता नहीं होगा और उसको यूज नहीं कर पाएगा। दोस्तों इसे इनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग में जाना है और यहाँ नीचे पे आना है और इस सिक्योरिटी ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा स्क्रीन पिनिंग का। सिंपली आपको इसको इनेबल करके रखना है और इसके बाद आप यहाँ पे आए रिसेंट मेनू में और यहाँ पे आप जिस एप्लीकेशन को चाहें यहाँ डॉट पे क्लिक करके यहाँ से आपको पिन का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको इसको सिंपली पिन कर देना है और इसके बाद आपको ओके करना है। इसे इनेबल करने के बाद आपका कोई दोस्त इस सेटिंग के बाहर नहीं जा पाएगा। अगर वो कोशिश करेगा जाने की तो आप सीधे आपकी डिवाइस लॉक हो जाएगी और उसको पासवर्ड नहीं पता होगा। दोस्तों इसे डिसेबल करने के लिए आपको रिसेंट मेन्यू और बैक बटन दोनों को एक साथ प्रेस करना है, लॉक हो जाएगा। इसके बाद आपका ये इससे बाहर निकल जाएगा। दोस्तों बात करें अगली सेटिंग की तो इसका नाम है स्क्रीन स्प्लिट। दोस्तों कभी-कभी होता यह है कि हमको कोई दो काम एक ही साथ करने पड़ते हैं और हमें इसको करने में बार-बार अपने मोबाइल को रिसेंट मेन्यू से इसको एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना पड़ता है। इसीलिए दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा जुगाड़ बता रहा हूँ जिससे आप अपने मोबाइल की स्क्रीन को दो भागों में बांट सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी सेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा स्प्लिट स्क्रीन का, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दोनों ऑप्शन को इनेबल करना है। इसके बाद होगा ये, आप जब भी चाहें तो यहाँ से रिसेंट ऑप्शन में जाके आपको यहाँ पे डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिल जाएगा ऑप्शन स्प्लिट स्क्रीन का, आपको सीधे इसे इनेबल करना है। इसके बाद आपकी स्क्रीन दो भागों में बढ़ जाएगी और आप दूसरा कोई ऐप यूज कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही यूजफुल ट्रिक है, आपको इसको अपने मोबाइल में हमेशा इनेबल करके रखना चाहिए।
उम्मीद करता हूँ आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी वीडियो पाने के लिए आप मेरे youtube channel को subscribe करें, बेल आइकन घंटी को प्रेस करें। मैं आपसे फिर किसी ऐसी वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।